Hello everyone, welcome in this video. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, इसमें हम reasoning के बीएड के reasoning क्वेश्चन आंसर को सॉल्व करेंगे। इससे पहले मैंने दो वीडियो बनाया है, उसे आप जरूर देखिएगा, उसका प्लेलिस्ट भी है, उस पर जाकर आप देख सकते हैं, अपने बेसिक चीज़ों को सुधार सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने CLASS लिया है लुप्त संख्या। यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कई बार हम इसे एग्जाम में छोड़ देते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। और इसी कारण जैसा आप जानते हैं कि reasoning में बहुत ज़्यादा मार्क्स आता है और अक्सर हम इसमें जल्दी जल्दी के चक्कर में हम सवाल को गलत कर देते हैं, तो ये महत्वपूर्ण है आपके लिए। चलिए इस वीडियो में हम सवाल को समझते हैं। इसके अलावा यदि आप चाहते हैं, आप अलग-अलग प्रकार के पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, सभी सब्जेक्ट का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, सिंपली आप सर्च करेंगे गूगल में Vickey study dot in, V I C K E Y और S T U dot dot in, S T U in, इसको सिंपली सर्च करेंगे, आपके सामने एक वेबसाइट खुलेगा। वहाँ पर सभी प्रकार के आपके बुक्स मिलेंगे, स्टडी मटेरियल जैसे चाइल्ड डेवलपमेंट के बारे में, लैंग्वेज क्या होती हैं, पेडागोजी ऑफ साइंस, सभी चीज़ें वहाँ पर आपका पीडीएफ उपलब्ध है। वहाँ सर्च करना है आपको, सर्च में डाल के सर्च करके आप उसको निकाल सकते हैं और उसका चाहे तो आप प्रिंट कर लीजिए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन भी दिए गए हैं अलग-अलग सब्जेक्ट का, तो उसे आप जरूर देखिएगा। बाकी आपको यहाँ पर ईजी वे में आपका CLASS रेगुलर चलते रहेगा, तो इसे भी जरूर देखते रहिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है 21 है। यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिया गया है, यहाँ पर आपका ब्लैंक स्पेस दिया है जो कि लुप्त संख्या है। अब यहाँ पर ऑप्शन में से संख्या को यहाँ पर भरना है। तो देखिए बहुत ही आसान तरीका है, क्योंकि एग्जाम में बहुत कम समय रहता है, तो हमें कम समय में ही सॉल्व करने का प्रैक्टिस करना है। तो जैसे कैसे करना है सबसे पहले इसको समझते हैं। जैसे आपने पहले देखा कि कई सारे मेथड को हमने ट्राई किया और बनाने का प्रैक्टिस किया, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर और भी तरीके हैं। जैसे आप यहाँ पर देखिए दो पाँच सात दिया हुआ है। अब ये तीनों के बीच ऐसा क्या संबंध होगा कि यहाँ पर उनचालीस आ जाएगा। ऐसे हमको प्रैक्टिस करना है, मतलब बनाना है। तो यहाँ पर देखिए जो दिया गया है पहला नंबर देखिए, यदि हम पाँच को, ये देखिए यहाँ संख्या उठाइए आप पहले, पाँच को हम अगर हम दो बार गुणा करते हैं, मतलब इसका वर्ग करते हैं, और प्लस में हम दो जोड़ते हैं, इस संबंध को आप चेक करना है फटाक से, क्विकली सभी मेथड को एक साथ रिवीजन करना है और तुरंत आपको सभी मेथड को यूज करना है। उसके बाद यहाँ पर इंटू हम सात कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए क्या हो गया, तो यहाँ पर हो गया पच्चीस, ठीक है पच्चीस हो गया, और यहाँ पर हो गया चौदह। अब इसको जोड़ लीजिए, जोड़ेंगे तो कितना आएगा यहाँ पर, तो आएगा उनचालीस। देखिए इस मेथड को यहाँ पर लाया गया है। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार के मेथड यहाँ पर बना, जो कि ये पहला इस कॉलम के लिए रहा, ये पहला कॉलम के लिए है, ठीक है। अब जस्ट मेथड जो भी लगाए हैं यहाँ पर नियम, वही नियम को यहाँ पर लगा के देखिए, ये भी उतना ही आना चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर भी आपका तीन का वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ठीक है। और हम क्या करेंगे, चार और दो यहाँ पर क्या करेंगे, गुणा करेंगे, तो चार दूनी आठ हो जाएगा।
ठीक है, आठ हो जाएगा। तो आठ और नौ को जोड़ दीजिए, आठ और नौ कितना हो गया, तो सत्रह हो गया। यहाँ पर आपका ये वाला आ जाएगा। उसी पर थर्ड स्तंभ का लगाएंगे, मतलब ये वाला कॉलम को लगाएंगे तो क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, ये ती-, ये तीनों क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर देखिए पाँच का हम वर्क करेंगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। इसको हम लिख लीजिए पच्चीस, और उसी प्रकार से प्लस कर दीजिए और छः गुणे एक कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। तो पच्चीस और छः कितना हो जाता है, तो इकतीस हो जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो हमारा बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि इकतीस है, ये राइट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल यहाँ पर दिया गया है बाईस, देखिए यहाँ पर आठ दिया है, छः दिया है, दो दिया है, ऐसा क्या संबंध होगा इसके बीच, यहाँ पर नाइन्टी सिक्स आया है। तो सिंपली हम देखते जाएंगे तो सबसे पहले सब में गुणा करके देखते हैं। तो यहाँ पर हम तीनों को गुणा कर देते हैं तो कितना आ जाएगा, आठ गुणे छः गुणे दो कर दीजिए तो कितना टोटल आएगा, नाइन्टी सिक्स। मतलब तीनों में गुणा करना है, यहाँ पर यहाँ पर तीनों में गुणा करेंगे तो यहाँ पर नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर करेंगे तो क्या हो जाएगा, पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ हो जाएगा यहाँ पर ऐसे, ठीक है। तो सिमिलर यहाँ पर भी ऐसा क्या नियम लगाना है कि यहाँ पर आपका संख्या मिल जाए। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ऑप्शन को एलिमिनेट करेंगे, मतलब ऑप्शन से रख के देखेंगे वहाँ पर। लेकिन यहाँ पर जो है इतना टाइम नहीं रहता है, तो क्या करना है, सबसे पहले पहले क्या करना है, देखिए ये दोनों को पहले गुणा कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा, ठीक है, तीस आ गया। अब देखिए तीस को इसमें भाग दे दीजिए एक सौ बीस में, तो यहाँ पर बटे में एक सौ, एक सौ यहाँ पर बीस लिख दीजिए। अब देखिए इससे ये कट गया, तीन चौको बारह मतलब चार। तो यहाँ पर जो संख्या आएगा वो चार आएगा, चार आएगा। तो यहाँ पर आपका बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आपको चार आएगा। मतलब सभी ऑप्शन को रखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे कर सकते हैं, यहाँ पर राइट आंसर आपको मिल जाएगा। आगे सवाल देखिए यहाँ पर भी सिमिलर वैसे ही दिया है, तो क्या नियम लगाएंगे, तो यहाँ देखिए छः दिया है, एक दिया है, पाँच दिया है, इसका नियम कैसे लगेगा, तो देखिए यहाँ पर छः और पाँच के संबंध जोड़िए, छः और पाँच का गुणा कर दीजिए, प्लस का एक कर दीजिए, मतलब छः पच्चीस तीस और एक इकतीस, सही है, ये आपका मिल गया यहाँ पर। उसी पर से यहाँ पर ये क्या हो गया, पाँच सते पैंतीस हो गया और पैंतीस और तीन अड़तीस हो गया। सिमिलर यहाँ पर भी किए तो नौ दूनी अठारह, अठारह और चार कितना हो गया, बाईस हो गया। यहाँ पर ईजी, बहुत ईजी आंसर है, यहाँ पर राइट आंसर ए वाला हो गया। बहुत ही ऐसे आपको बनाना है शॉर्टकट तरीके से फटाक से। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी सिमिलर दिया है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ अलग लगेगा, जो कि यहाँ पर देखिए दो चार दिया है, पाँच दिया, तेरह दिया है, क्या संबंध होगा तीनों में, यहाँ पर ते, तेरह आएगा। सबसे पहले देखिए चार दूनी आठ, ऐसे हम कर सकते हैं। आप पहले वीडियो को पॉज करके आप बनाने का प्रयास कीजिए, बना के कमेंट कीजिए, उसके बाद आपको फिर से चालू करके वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर चार दूनी आठ हो गया। आप यहाँ पर आपको आठ जो आएगा उस आठ में पाँच को जोड़ देना है, ठीक है, ये पाँच को जोड़ देना है तो कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा, ठीक है, तेरह आ गया। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए चार तीन बारह और छः कितना हो गया, अठारह, मतलब ये दोनों में गुणा किए और इसको प्लस कर दिए, ठीक है। तो चार तीन बारह और छः अठारह हो गया। उसी प्रकार से यहाँ पर दोनों में क्या करेंगे, गुणा करेंगे, इसको भी जोड़ देंगे। तो यहाँ पर हो गया चार नौ छत्तीस, छत्तीस हो गया, और छत्तीस और तीन जोड़ दो इसको, तो कितना आ जाएगा, छत्तीस और तीन उनचालीस। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर जो होगा डी वाला ऑप्शन जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, उनचालीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे सेम आपका पैटर्न पर दिया है सवाल, या इसको बनाने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर देखिए दिया हुआ है तीन छः नौ दिया हुआ है, ऐसे क्या संबंध है ये दोनों के बीच कि यहाँ पर अठारह आ गया, तो सभी को जोड़ दीजिए, छः तीन नौ नौ अठारह हो गया, मतलब सभी को जोड़ देना। उसी पर से बीस हो गया, ऑब्वियसली आंसर यहाँ मिल गया आराम से। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर सी वाला हो जाएगा। आगे यहाँ पर आप सवाल बनाने का प्रयास कीजिए, छब्बीस नंबर में देखिए यहाँ पर पाँच सात छः दिया है। अब यहाँ पर देखिए, अब हम इसका संबंध होगा, सबसे पहले एक काम कर सकते हैं, ये सभी को जोड़ दीजिए, ठीक है। ये नियम थोड़ा अलग, इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए सात और सात और पाँच कितना हो गया, बारह और छः अठारह, ये तीन हो गया अठारह हो गया। अब ये अठारह जितना भी आया है उसका आप दुगना कर दीजिएगा। ये नियम समझ लीजिए कि जितना संख्या आया है उसको दुगना कर दीजिएगा, आपका छत्तीस आ जाएगा। मतलब यहाँ देखिए अठारह आया था, अठारह को हम दो से गुणा कर दीजिए तो हमारा कितना आ गया, छत्तीस आ गया, ठीक है। इससे समझ गए। उसी प्रकार से यहाँ पर देखिए सेकंड वाला में, ये तो हम इसको बनाएंगे अभी, लेकिन उससे पहले इसको भी कर लेते हैं उसी टाइप से। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नौ और ग्यारह कितना हो गया, बीस हो गया, ठीक है, बीस हो गया, और आठ कितना हो गया, अट्ठाईस हो गया। अट्ठाईस को क्या करेंगे, यहाँ पर आपका गुणे दो कर देंगे तो कितना हो गया, छप्पन हो गया। उसी प्रकार यहाँ पर आपका सेकंड वाला जो कॉलम है, यहाँ पर देखिए दस वाला, तो क्या करेंगे यहाँ पर सभी को जोड़ेंगे, दस और यहाँ सत्रह हो गया, कितना हो गया, तो यहाँ पर सत्ताईस हो गया, ठीक है। सत्ताईस में यहाँ पर देखिए, लेकिन यहाँ पर जो चौंसठ आया है इसको हम दुगना नहीं किए हैं, मतलब इसका हम आधा ही माने हैं, तो यहाँ पर बत्तीस हो गया, इसको बत्तीस मानेंगे क्योंकि देखिए इसको दुगना करेंगे तब जाके होगा ना, तो पहले हम इसको दुगना नहीं करते हैं, इसको बत्तीस हो गया। तो यहाँ पर देखिए दस और सत्रह को जोड़े तो सत्ताईस आया, तो यहाँ पर बत्तीस जो आया है ये बत्तीस में से हम सत्ताईस को घटाएंगे, इसको समझिएगा, बत्तीस में सत्ताईस घटाएंगे तो कितना आएगा यहाँ पर, तो हमारा जो आएगा यहाँ पर पाँच आएगा। ये जो हम सभी संख्याओं कर रहे थे वो दुगना कर रहे थे, जैसे यहाँ पर अठारह था, अठारह दूनी छत्तीस हो गया, उसी प्रकार से यहाँ पर अट्ठाईस आया था तो अट्ठाईस दूनी छप्पन हो गया। उसी प्रकार यहाँ पर पहले से ही ये किया हुआ है, इसको हम आधा कर दिए और यहाँ पर जो संख्या आया था उसका संख्या का मान निकाल दिए, तो यहाँ पर ए वाला ऑप्शन जो है हमारा राइट आंसर हो जाता है, जो कि पाँच आया है। आगे आप इस सवाल को बनाने का प्रैक्टिस कीजिए। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है तीन दो और यहाँ पर चार दिया, ऐसा क्या संबंध होगा इसको में, ऐसा होगा, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर तीन दूनी कितना हो गया छः और चार जोड़ दीजिए ऐसे ही, चार तीन बारह और पाँच सत्रह हो गया, पाँच दूनी दस और आठ कितना हो गया। बहुत ईजी क्वेश्चन है, इसको आप ऐसे बना दीजिए, लेकिन उससे पहले पोज करके वीडियो को बनाइए, उसके बाद ही आप आगे बढ़ेंगे। बहुत ईजी है, दोनों के बीच गुणा कर दीजिए, इसको जोड़ दीजिए, गुणा कीजिए, इसको जोड़ दीजिए, आ जाएगा आपका आंसर।
आगे सवाल दिया है यहाँ पर अट्ठाईस नंबर, इसको बनाने का प्रैक्टिस कीजिए आप। देखिए यहाँ पर चार दिया हुआ है, बारह दिया हुआ है, चौबीस दिया हुआ है। तो देखिए चार तिहाई बारह होता है, इसको पोज करके आप वीडियो को बनाइए पहले और फिर चालू कीजिए। यहाँ पर चार तिहाई बारह होता है, यहाँ पर बारह दूनी चौबीस होता है, मतलब यहाँ पर तीन का गुणा है और यहाँ पर दो का गुणा है, ठीक है। और वहीं पर चौबीस के इधर गुणा करते हैं तो कितना जाएगा, चार पच्चीस बीस, पाँच बार में, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पाँच गुना है, मतलब यहाँ पर तीन गुना, यहाँ पर दो गुना, यहाँ पर पाँच गुना। सेम नियम सबके साथ लगना चाहिए। तो इसको हम अभी बनाएंगे, उससे पहले इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए छः तरी अठारह हो गया, अठारह दूनी कितना हो गया, छत्तीस हो गया, और छत्तीस पच्चीस हम अगर गुणा करते हैं तो यहाँ पर एक सौ अस्सी आएगा, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पर आगे देखिए, यहाँ पर कोई संख्या होगा जो कि तीन बार में होगा, तो ये से क्या संख्या होगा, तो चौबीस, आठ तरीके चौबीस होता है, कॉमन सी बात है। तो यहाँ पर आपका ऐसे सवाल मिल गया कि आठ तरीके चौबीस होता है और यहाँ पर दो का गुणा करना है, चौबीस दूनी अड़तालीस और अड़तालीस पच्चीस यहाँ पर दो सौ चालीस होता है। तो सिमिलर से यहाँ पर आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा डी, सॉरी राइट आंसर हो जाएगा बी वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, आठ जो है राइट आंसर हो जाएगा। आगे सवाल देखिए बहुत ही ईजी है, इसको ही बनाने का सेम उसी प्रकार से पैटर्न से बनेगा। क्या होगा नियम, यहाँ पर देखिए सत्रह लाने के लिए, तो यहाँ पर आ गया हम तीन दूनी छः। तो यहाँ पर उनतीस नंबर सवाल को देखिए, यहाँ पर किस प्रकार सवाल बनाया गया है। तो सबसे पहले क्या किया है इसमें देखिए, सत्रह लाने के लिए क्या करेंगे, तो ये जो तीन है, दो है, पाँच है, इन दोनों के बीच मतलब तीनों के बीच क्या संबंध होगा। तो देखिए तीन का गुणा हम अगर पाँच से करते हैं और दो जोड़ देते हैं तो आ जाता है पाँच तीन पंद्रह और दो सत्रह हो जाता है, ठीक है। उसी पर से यहाँ पर करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर सात छः बयालीस और एक तैंतालीस हो गया। उसी पर से यहाँ से करेंगे तो क्या होगा, पाँच दूनी दस और तीन तेरह। तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा, तेरह आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो आई होप कि आपको यहाँ तक वीडियो समझ में आ गया होगा। एंड वीडियो में आप वेबसाइट में जाकर जरूर सर्च कीजिए। तो यहाँ पर वीडियो थोड़ा स्लो आ रहा है बिकॉज वहाँ पर जो स्टडी मटेरियल वेबसाइट पर वहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है सभी सब्जेक्ट का, तो उसे आप जरूर डाउनलोड कीजिए पीडीएफ को और उसका प्रिंट करके रख लीजिए। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट में कर दीजिएगा एंड वीडियो को शेयर करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.